तो आइए हम देखते हैं अब class one C anti arrhythmic drugs की। तो इसमें देखिए दो ड्रग्स हैं, Flecainide और Propafenon, ठीक है। तो इसको हम याद कैसे रख सकते हैं, तो देखिए can I have fries please, तो इसी से एफ से हो गया हमारा Flecainide और पी से हो गया प्रोफेन, और कैन से जो सी है इससे हो गया हमारा क्लास वन सी, ठीक है। तो ये हम इसको इस तरह याद रखेंगे। और मैकेनिज्म इसका क्या है, तो देखिए स्ट्रॉन्ग सोडियम चैनल ब्लॉकर। तो देखिए हम यहाँ पे पिछली वीडियो में ही बताए थे कि देखिए सबसे स्ट्रॉन्ग वन सी ही होती है, तो वही strong one C sodium channel blocker. तो देखिए strong one C sodium channel blocker ये है, इस वजह से सबसे ज़्यादा स्लोप डिक्रीजमेंट इसी में देखने को मिलता है, ठीक है। तीनों में one A one B one C में सबसे ज़्यादा इसमें देखने को मिलेगा। इससे कम स्लोप डिक्रीजमेंट हमको देखने को मिलता है वन ए में, और सबसे कम हमको देखने को मिलता है वन बी में, ठीक है। और significantly prolongs effective refractory period in AV node and accessory bypass tract. तो एसेसरी बाईपास ट्रैक्ट और एवी नोड में ये इफेक्टिव रिफ्रैक्टरी पीरियड को इंक्रीज करता है, सब में नहीं करता है, सिर्फ एवी नोड में और एसेसरी बाईपास ट्रैक्ट में। और बात करें हम परकिंजी सेल्स की या वेंट्रिकुलर टिश्यू की, तो यहाँ पे इफेक्टिव रिफ्रैक्टरी पीरियड में कोई चेंज नहीं आता है। और एक्शन पोटेंशियल की ड्यूरेशन पे बात करें तो इसमें मिनिमल इफेक्ट आता है या, या तो नो चेंज। तो देखिए एक्शन पोटेंशियल की ड्यूरेशन जो है इसमें देखिए नॉर्मल में भी देखिए यहाँ से यहाँ तक था और इसके देने के बाद भी देखिए यहाँ से यहाँ तक रहा, ठीक है। तो यही हुआ कि minimal effect on action potential duration, और इसी वजह से जो क्यूटी इंटरवल है इसमें भी हमको कोई चेंज नहीं देखने को मिलेगा, ठीक है। क्यूटी इंटरवल में भी सिग्निफिकेंट कोई चेंज नहीं होगा। तो ये हो गया मैकेनिज्म। और क्लिनिकल यूज़ की बात करें तो देखिए सुप्रा वेंट्रिकुलर टेकिकार्डिया, तो सुप्रा वेंट्रिकुलर टेकिकार्डिया में क्यों यूजफुल है, क्योंकि ये इंक्रीज कर देता है इफेक्टिव रिफ्रैक्टरी पीरियड को एसेसरी बाईपास ट्रैक्ट में, ठीक है, और एवी नोड में भी। इस वजह से ये सुप्रा वेंट्रिकुलर टेकिकार्डिया में फायदेमंद है। और इंक्लूडिंग एट्रियल फिब्रिलेशन, तो ये एट्रियल फिब्रिलेशन में भी फायदेमंद है। और only a last resort in refractory ventricular tachycardia, तो इसका ये क्लिनिकल यूज़ हो गया। अब हम बात करते हैं एडवर्स इफेक्ट की। तो इसमें देखिए ये प्रो एरिथमिक है और सबसे ज़्यादा अगर एरिथमोजेनिक कोई है तीनों में तो ये वन सी ही है। तो यहाँ पर वही बताया गया कि प्रो एरिथमोजेनिक, और इस वजह से क्या होता है स्पेशली पोस्ट एम आई, तो पोस्ट एम आई में ये कॉन्ट्रा इंडिकेटेड होती है। तो देखिए one C, class one C जो है ये कॉन्ट्रा इंडिकेटेड है in structural and ischaemic heart disease में। तो वन सी से हम याद रखेंगे कॉन्ट्रा इंडिकेशन। तो क्लास वन सी ये मोस्ट एरिथमोजेनिक होती है और ये कॉन्ट्रा इंडिकेटेड होती है इस्चेमिक या स्ट्रक्चरल हार्ट डिजीज में, ठीक है। और अब यहाँ पे देखिए एक चीज़ और हम बात करें, देखिए ये Flecainide जो है ये ड्रग ऑफ चॉइस है long term management of the Wolff Parkinson's White syndrome की। क्यों? तो देखिए ये जो है इफेक्टिव रिफ्रैक्टरी पीरियड को इंक्रीज कर देती है एसेसरी बाईपास ट्रैक्ट में, और हमको मालूम है कि एसेसरी बाईपास ट्रैक्ट का फॉर्मेशन हो जाता है डब्ल्यू पी डब्ल्यू सिंड्रोम में।
इस वजह से ये ड्रग ऑफ चॉइस है, वो भी लॉन्ग टर्म मैनेजमेंट में। और शॉर्ट टर्म मैनेजमेंट की अगर हम बात करें तो शॉर्ट टर्म मैनेजमेंट में ये देखिए, ये ड्रग प्रोकेनामाइड, ये ड्रग ऑफ चॉइस है। क्यों ड्रग ऑफ चॉइस है? क्योंकि एट्रियल फिब्रिलेशन होता है और एट्रियल फिब्रिलेशन के साथ साथ यहाँ पे एसेसरी बाईपास ट्रैक जनरेट हो जाता है। तो शुरू में जो होती है हमारी ये प्रोकेनामाइड हमारी ड्रग ऑफ चॉइस होती है, फिर आगे जाके अगर लॉन्ग टर्म मैनेजमेंट हमको करना है तो Flecainide ये ड्रग ऑफ चॉइस होती है, ठीक है, डब्ल्यू पी डब्ल्यू सिंड्रोम की। और ये प्रोपाफेनॉन जो है इसमें वीक बीटा ब्लॉकर एक्टिविटी भी प्रेजेंट होती है, क्योंकि ये बीटा ब्लॉकर प्रोपेनोलॉल से ड्राइव हुई, ठीक है, तो इस वजह से इसमें बीटा ब्लॉकर की एक्टिविटी भी पाई जाती है। तो यहाँ पे हम एक एक्स्ट्रा बात किए कि अगर हम Flecainide की स्पेशल बात करें तो ये ओरल जो होती है ये ड्रग ऑफ चॉइस होती है डब्ल्यू पी डब्ल्यू सिंड्रोम के लॉन्ग टर्म मैनेजमेंट की। और अगर एक्यूट की बात करें या एट्रियल फिब्रिलेशन की कंडीशन में बात करें तो यहाँ पे ये प्रोकेनामाइड जो होती है ये आईवी ड्रग ऑफ चॉइस होती है डब्ल्यू पी डब्ल्यू सिंड्रोम की, क्योंकि यहाँ पे एट्रियल फिब्रिलेशन भी प्रेजेंट है। तो ये हो गए हमारे Flecainide. और इस तरीके से हमारा ये एंटी एरिथमिक क्लास वन जो थी ये हमने कंप्लीट कर लिया है, वन ए, वन बी और वन सी, ये तीनों कंप्लीट हो गया। और इसमें तीनों में हमको क्या चीज़ देखने को मिला, देखिए इसमें जो होता है क्यूटी प्रोलॉन्गेशन हमको देखने को मिलता है। तो क्यूटी प्रोलॉन्गेशन देखने की वजह से हमको टॉर्सेस डी पॉइंट देखने को मिलता है। और इसमें वन बी में देखिए इसमें क्यूटी शॉर्टनिंग देखने को मिलती है, तो क्यूटी शॉर्टनिंग इस वजह से इसमें टॉर्सेस डी पॉइंट का कोई सवाल ही नहीं है। और इसमें क्यूटी इंटरवल में कोई सिग्निफिकेंट चेंज आएगा ही नहीं। तो देखिए तीनों में ये फ़र्क हो गया। और यही तीनों में एक्शन पोटेंशियल की ड्यूरेशन में भी सेम चीज़ होगा कि इसमें इलोंगेशन देखने को मिलेगा, इसमें इसमें एक्शन पोटेंशियल की ड्यूरेशन कम हो जाएगी और इसमें कोई सिग्निफिकेंट चेंज नहीं आएगा, ठीक है। और सबसे ज़्यादा अगर एक्शन होता है तो वो होता है हमारे वन सी का, उससे कम होता है वन ए का और सबसे कम होता है वन बी का, ठीक है, सोडियम चैनल ब्लॉकिंग में। और वैसे अब बात करें एक चीज़ और, तो देखिए one A and one C ये दोनों पोटेशियम चैनल ब्लॉकिंग का भी इफेक्ट रखती हैं, जबकि ये वन बी जो होती है ये पोटेशियम चैनल ओपनर है, ठीक है, ये यहाँ पे है। इसको वैसे याद रखें, ना याद रहे तो भी कोई बात नहीं है, लेकिन याद रखेंगे तो ये ग्राफ समझने में आसानी होगी, ठीक है। तो ये हमारा एंटी एरिथमिक ड्रग्स में class one anti arrhythmic drugs ये टॉपिक कंप्लीट हुआ।